हेलो सेजिटेरियस वेल्कम बैक टू माई चैनल और आप देख रहे हैं डिवाइन टैरो डबल फोर आज की वीडियो में हम सेजिटेरियस यानिकी ध्लूराशी वालों के लिए रीडिंग करने वाले हैं अपरेल मंत में सेजिटेरियस का फाइनेंस उनके लव रिलेशन और उनकी हेल्फ कैसे रहने वाले हैं ये एक चैनल रीडिंग है आपके साथ जितना मेच करता है आप रखिए बाखे जाने दीजिए तो आएए वीडियो स्टार्ट करते हैं सेजिटेरियस आपके फाइनेंस को लेके कार्ड आये हैं 10 of swords, 5 of pentacles, night of pentacles, 2 of swords, 8 of swords और bottom of the deck का आया है आपका wheel of fortune तो सेजिटेरियस आपके कार्ड कहते हैं कि अपरेल मन्थ में आप खुद को बहुत ज्यादा stuck feel कर सकते हैं आप अपने काम में improvement करना चाहते हैं लेकिन आप नहीं कर पा रहे हैं ये भी हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों को इस मन्थ में कुछ financial loss हो कोई आपके साथ cheating भी कर सकता है हो सकता है जहां से आपका पैसा आना था वो डूप जाए या आपकी कोई deal होते होते रहे जाए आप इससे खुद को काफी निराश महसूस करेंगे ऐसा लगता है कि आ आपको आपके present work से जॉब से बिजनस से फाइदा महसूस नहीं हो रहा है और आपको future की बहुत ज्यादा चिंता हो रही है अपके finance इस बंद में ठीक नहीं चल रहे हैं लेकिन फिर भी Sagittarius आप कोशिश करते हुए मिल रहे हैं कि आप अपने finance को ठीक करने की पूरी कोशिश करेंगे plan बनाएंगे आप long term plan बना सकते हैं कि किस तरह से आपको अपने business को अपने job को अपने finance को सही करना है यह भी हो सकता है कि आप दो चीजों के बीच में खुद को उलजा हुआ महसूस करें आपके पास choices हो सकती है job की या business की या दो job की हो सकती है आपके लिए बहुत म आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप अपने finance को better कैसे करें लेकिन ऐसा नहीं है आपका bottom of the deck जो है वो wheel of fortune का आया है तो time हमेशा एक सा नहीं रहता है time change होगा night of pentacle की energy है तो आप ध्यान से बहुत ध्यान से सोचिए कि आपको आपके काम को आपकी job को आपके finance को किस तरह से better करना है कि उसको किस तरह से आगे लेके जाना है अगर आपको किसी की सला की भी जरूरत पड़ती है तो आप दूसरों की सला भी लीजिए वो लोग जो की उस field के माहिर है इससे भी आप आगे बढ़ेंगे five of pentacle कहता है कि आप जितना loss महसूस कर रहे हैं या जितनी खराब condition आप महसूस कर रहे हैं वो उतनी है नहीं तो आप उसमें improvement कर सकते हैं तो यह थी आपके energy finance को लेके अप्रेल मन्त की अप देख लेते हैं अप्रेल मन्त में आपका love relation कैसा रहने वाला है Sagittarius love relation को लेके आपके card बहुत अच्छे आए हैं आपके card है the chariot, night of cups, will of fortune, three of wands, king of swords और king of pentacles आपके card कहते हैं कि आप में से बहुत लोग long distance relationship में हो सकते हैं आपका partner out of country भी हो सकता है, out of city भी हो सकता है और आपके card कहते हैं कि आप जिस भी बंदे के साथ में है वो बहुत ज्यादा responsible है आपकी life को वो आगे बले कर जाएगा, आपको stability देगा कुछ लोगों की life में कोई new love भी आ रहा है जो कि आपके लिए आपके आने वाले time के लिए बहुत अच्छा होगा और आपको इससे commitment मिलेगा आपका ये एक serious relationship हो सकता है, will of fortune भी कहता है कि आपकी life में रिष्टो को लेके चीज़े बहुत ही अच्छी हो रही है आपको commitment मिलेगा, आप stability की तरफ जा रहे हैं, king of sword की energy और king of pentacle की energy है दोनों ही energy king की है, तो आप बहुत ज्यादा power में रहने वाले हैं, रिष्टो को लेके इस month आपकी life में जो भी आपका partner मिलता है, आपका हो सकता है, कुछ लोगों के रिष्टा भी तैह हो तो जो भी व्यक्ति आपकी life में आएगा, वो बहुत ही powerful होगा आपकी life को भी stability देगा, आपकी बहुत ज्यादा care करेगा और उसके पास पैसा भी काफी होगा तो prosperity भी आपके रिष्टो में आ रही है तो ये month जो है आपके love life को लेके बहुत ही अच्छा रहने वाला है कुछ लोग new love को attract कर रहे हैं, कुछ लोगों के पास कुछ लोगों का reunion का भी card है, कुछ लोगों की life में उनके past से ही आप उनका partner आ रहा है तो ये एक तरह का reunion भी हो सकता है तो रिष्टो को लेकर, प्यार को लेके April month, Sagittarius आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है तो अब एक card निकालते हैं हम आपकी health के लिए कि April month में आपकी health कैसे रहने वाली है Sagittarius आपकी health को लेके card आए है Two of swords, Queen of swords, Four of pentacles, Pace of cups, Nine of swords and Five of wands Sagittarius इस month आपको अपनी health का पूरा ध्यान रखना पड़ेगा जो कि बता रहे हैं कि आप इस month में बहुत ज्यादा चिंता में, depression में रह सकते हैं इससे आपके physical health issue बढ़ सकते हैं आपको खास तोर से अपने digestion का भी ध्यान रखना है अपने diet chart को ठीक कीजिए, time से खाना खाईए अपने mental peaceness के लिए soft music सुनिए अगर आप वहान चलाते हैं तो थोड़ा संभल कर चलाईए और किसी भी तरीके के बाद भी बाद से या जगड़े से बचिए आपको कही न कहीं चोट लग सकती है और कुछ लोगों के लिए good news भी है Sagittarius आप में से कुछ लोगों को good news मिल सकता है आप pregnant भी हो सकते हैं तो ये थी आपकी April month की reading I hope आपको पसंद आई होगी हम फिर मिलते हैं next video में तब तक के लिए take care, thank you so much